नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। दोस्तों आज हम देखेंगे Edu teria का नया Current affairs जो निकाला गया है अभी न्यू एडिशन का, उसी का हम देखने वाले हैं। उससे पहले आप सभी लोगों से एक और हम बात बोलेंगे कि अगर आप सब लोग Current affairs की तैयारी करना चाह रहे हैं तो Edu teria को ही फॉलो कीजिए और आप कोई बुक को अभी फ़िलहाल में कोई फॉलो मत कीजिए, क्योंकि जो आपका Edu teria का कंटेंट अभी आपका निकाला गया है पूरा डेढ़ साल का, मेरे भाई यहाँ से आपका सभी प्रश्न आपको एक, चाहे वो ग्रुप डी हो, चाहे आपका जो Bpsc एएओ का भी आपका यहाँ पे एग्जाम हुआ है, उसमें बहुत सारा Current affairs इसी बुक को, इसी बुक से देखने को मिला है। तो अगर आप सब लोग तैयारी कर रहे हैं, चाहे आपका Bpsc हो, चाहे आपका बिहार SSC CGL हो, तो इसमें देखिए आपका 15 सेट दिया गया है जो कि 750 क्वेश्चन है। इसको आप दोस्तों रट जाइए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपका रटते हैं तो सेलेक्टेड क्वेश्चन है, तो आपको बहुत एग्जाम में आ, हेल्प करेगा, ठीक है। और इसमें आपका वन लाइनर में भी दिया गया है, तो वन लाइनर को भी कोशिश कीजिए रिवीजन करने का। आप इस बुक को छोड़िए मत, ये नहीं कि मार्केट में कोई और नया बुक आ रहा है तो इसको छोड़ करके आप कोई और दूसरा पढ़ ले रहे हैं, नहीं, एक ही बुक को कम से कम 4 से 10 बार कंप्लीट कीजिए ताकि आपका स्कोर जो है अच्छा हो पाए और आप एग्जाम में स्कोर सही तरीके से कर पाएँ, ठीक है। तो आज हम इसी बुक को कंप्लीट करने वाले हैं। वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखेंगे, ठीक है। 50 क्वेश्चन आज हम देखेंगे। चलिए, पहला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेट 6 का कि यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को किस देश ने अपने शीर्ष राजकीय सम्मान से सम्मानित करने की घोषणा किया है? तो सम्मानित करने का घोषणा किया है, इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए चेक रिपब्लिक, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 8 मार्च 2022 के अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का थीम क्या रखा गया है? तो इसका थीम आप सब लोग याद रखेंगे gender equality today for a sustainable tomorrow, यानी ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत में विश्व स्वास्थ्य संगठन के वैश्विक पारंपरिक औषधि केंद्र की स्थापना की मंजूरी दिया है। यह आयुष मंत्रालय के तहत किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये जो आपका स्थापित किया जाएगा गुजरात में किया जाएगा, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा भारत में सबसे बड़ा डेटा सेंटर जो है किस शहर में निर्माण किया जा रहा है? अगर आपको इस बुक का PDF चाहिए, पूरा बुक का PDF, तो आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको चेक कीजिए, आराम से PDF भी DOWNLOAD कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो चौथे का आंसर जो है आपका हो जाएगा option D Hyderabad. Next question की रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड द्वारा भारत का सबसे बड़ा कन्वेंशन सेंटर जो है किस शहर में खोला गया है? तो ये आपका जो खोला गया है मुंबई में खोला गया है, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस मंत्रालय ने डोनेट ए पेंशन पहल शुरू किया है? देखिए डोनेट ए पेंशन जो है पहल आपका शुरुआत किया गया है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय इसका उत्तर हो जाएगा। हाल में हुए नियुक्ति व्यक्तियों के संबंध में कौन सुमेलित है? एक तरफ आपका यहाँ पे पद और दूसरा तरफ आपका यहाँ पे व्यक्ति दिया गया है, मिलाते हैं। देखिए फैट के जो अध्यक्ष है वो आपके टी राजा कुमार हैं। दक्षिण कोरिया के जो नए राष्ट्रपति बने हैं ये बने हैं यून सुक योल। हंगरी की जो पहली महिला राष्ट्रपति बनी है यह बनी है कैथलीन नोवाक। तो आप सब लोग याद रखेंगे उपयुक्त जो सभी ऑप्शन आपका है सुमेलित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रेलवे जोन द्वारा भारत का पहला Gati Shakti multi modal cargo terminal जो है शुरू किया गया है? तो कार्गो टर्मिनल की बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा पूर्वी रेल जोन में, पूर्वी रेल जोन इसका उत्तर हो जाएगा। महिला उद्यमियों को प्रोत्साहित करने के लिए किस मंत्रालय के द्वारा एक विशेष उद्यमिता प्रोत्साहन अभियान जो कि समर्थ का शुभारंभ मार्च 2022 में किया गया है? तो ये जो आपका शुभारंभ किया गया है, उत्तर आपका हो जाएगा सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय हो जाएगा। आंसर आपका भी सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में इंडिया ग्लोबल फोरम का वार्षिक शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो ये कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो ये किया गया आपका बेंगलुरु में। कहाँ पे? बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा संभव एवं स्वावलंबन पहल की शुरुआत की गई है? संभव एवं स्वावलंबन पहल की शुरुआत जो किया गया है ये आपको हो जाएगा सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय हो जाएगा। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में प्रारंभ की गई योजनाओं में कौन सुमेलित है? तो सही सुमेलित कौन सा है? तो देखिए सभी आपका है। मातृशक्ति उद्यमिता योजना जो है आपका हरियाणा, हरियाणा हो जाएगा। कौशल्या मातृत्व योजना जो है आपका हो जाएगा छत्तीसगढ़। अम्मा और बहिनी योजना जो है ये आपका हो जाएगा सिक्किम। उपयुक्त सभी आपका सुमेलित है। हाल ही में किस मंत्रालय ने अखिल भारतीय कार्यक्रम जो कि झरोखा का आयोजन किया है? झरोखा का आयोजन जो है किसके द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है बी और सी, यानी वस्त्र मंत्रालय हो जाएगा और संस्कृति मंत्रालय हो जाएगा। तो दोनों को आप सब लोग याद रखेंगे। भारत के किस राज्य में देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय फर्नीचर पार्क जो है बनाया जाएगा? तो फर्नीचर पार्क जो बनाया जाएगा ये आपका तमिलनाडु में बनाया जाएगा। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला है कि Skoch state of governance report 2021 में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये कौन से राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश को। याद रखेंगे आंध्र प्रदेश। हाल ही में किस राज्य सरकार ने women at the rate work कार्यक्रम की शुरुआत किया है? तो ये जो किस राज्य के द्वारा शुरुआत किया गया है? तो ये कर्नाटक के द्वारा किया गया है। कहाँ? कर्नाटक के द्वारा। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय एवं शिक्षा मंत्रालय ने किस संस्था के सहयोग से किशोरियों को स्कूल में वापस लाने के लिए कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव, याद रखेंगे कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव का शुभारंभ किया है? वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से प्रश्न आपका बनेगा। तो ये आपका हो जाएगा यूनिसेफ के द्वारा शुरुआत किया गया है कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव। हाल ही में किस शहर में देश के पहले ड्रोन स्कूल का उद्घाटन किया गया है? ड्रोन स्कूल का उद्घाटन किया गया है तो ये आपका किया गया है ग्वालियर, यानी ऑप्शन ए। हाल ही में किस राज्य सरकार ने यह घोषणा की वह जल्द ही एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था वाला भारत का पहला राज्य बन जाएगा? तो भारत का पहला राज्य बन जाएगा तो यह आपका बन जाएगा ऑप्शन बी महाराष्ट्र।
भारत की पहली मेडिकल सिटी जो कि इंद्रायणी मेडिसिटी इंद्रायणी मेडिसिटी किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो ये जो आपका शहर है आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, पुणे में स्थापित किया जाएगा इंद्रायणी मेडिसिटी, याद रखेंगे। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा ग्यारहवें खेल महाकुंभ 2022 का उद्घाटन जो है कहाँ पर किया गया है? तो ये कहाँ पर किया गया है? तो ये आपका अहमदाबाद में किया गया है। उत्तर आपका ए सही आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला आपका प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य फसल फसल विविधीकरण सूचकांक का उपयोग करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो देश का पहला राज्य बन गया है तो ये बना है आपका तेलंगाना। कौन बना है? तेलंगाना। हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य में पहली बार अपनी वार्षिक वित्तीय योजना के हिस्से के रूप में बाल बजट पेश किया गया है? देखिए बाल बजट जो है आपका पेश किया गया है तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा सुषमा स्वराज पुरस्कार देने की घोषणा किया गया है? तो सुषमा स्वराज पुरस्कार देने की घोषणा जो किया गया है यह आपका हो जाएगा ऑप्शन बी हरियाणा। क्या हो जाएगा? हरियाणा इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला आपका प्रश्न बोल रहा है कि भगवान गौतम बुद्ध की शयन मुद्रा में दुनिया के सबसे लंबी प्रतिमा का निर्माण किस राज्य में किया जा रहा है? तो ये कौन से राज्य में किया जा रहा है? तो ये आपका हो जाएगा अपना बिहार, यानी ऑप्शन बी। डिजिटल भुगतान के लिए किस संस्था के द्वारा यूपीआई 123 पे यूपीआई 123 पे को लॉन्च किया गया है? तो ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये आरबीआई के द्वारा लॉन्च किया गया है। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। 10 से 15 मार्च 2022 तक साहित्य अकादमी द्वारा भारत का सबसे समावेशी साहित्य उत्सव जो कि साहित्य साहित्योत्सव का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है बताइएगा। साहित्योत्सव, तो इसका देखिए उत्तर आपका हो जाएगा 27 का ऑप्शन ए नई दिल्ली। नई दिल्ली इसका सही उत्तर हो जाएगा, याद रखेंगे। हाल ही में किस देश की सरकार ने दुनिया के पहले प्लांट बेस्ड कोविड 19 वैक्सीन को कोविफेंज के उपयोग की मंजूरी दिया है? तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन डी कनाडा। आयुर्वेदिक पौधों के महत्व को बताने के लिए उद्देश्य यानी बताने के उद्देश्य से राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा कहाँ आरोग्य वनम का उद्घाटन किया गया है? तो ये जो आपका उद्घाटन किया गया है नई दिल्ली, यानी ऑप्शन बी। हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा निम यानी निमहांस संस्था के सहयोग से स्त्री मनोरक्षा परियोजना जो है शुरुआत किया गया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा, यानी बी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
भारतीय वायुसेना के द्वारा कहां पर वायु शक्ति अभ्यास आयोजित किया गया है? वायु शक्ति अभ्यास जो है आयोजित किया गया है, तो यह हो जाएगा आपका option D Rajasthan. Next question की मार्च 2022 में भारत और अमेरिका के बीच 19वीं सैन्य सहयोग की बैठक का आयोजन जो है कहां पर किया गया है? तो ये जो इसका आयोजन आप सब लोग याद रखेंगे। 32 का आंसर आपका हो जाएगा option C Agra. Next question है कि नाइट फ्रैंक संस्था द्वारा जा, जारी द वेल्थ रिपोर्ट 2022 के अनुसार अरबपतियों की तीसरी सबसे बड़ी आबादी जो है किस देश में है? तो ये आपको देखने को मिलता है भारत में। कहाँ पे? भारत इसका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी शेन वार्न का निधन हो गया है, उनका संबंध जो है किस देश से है? तो उनका संबंध आपको याद ही होगा ऑस्ट्रेलिया से हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे, सिकंदराबाद में राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के अवसर पर स्वदेशी रूप से विकसित जो कि स्वचालित ट्रेन सुरक्षा एटीपी प्रणाली का जो सफल प्रशिक्षण है किया गया है, जिसका नाम क्या है? तो आप सब लोग नाम याद रखेंगे कवच। क्या हो जाएगा? कवच इसका सही उत्तर हो जाएगा। रिकवरी की species for ecosystem restoration theme के साथ किस तिथि को विश्व वन्य जीव दिवस 2022 मनाया गया? थोड़ा सा क्वालिटी यहाँ पे डाउन है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा 3 मार्च को, 3 मार्च यानी ऑप्शन बी। इकतीसवां दक्षिण पूर्व एशियाई खेल दो हज़ार बाईस में किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो ये जो आपका आयोजित किया जाएगा वियतनाम में किया जाएगा, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। बीएसईएस द्वारा भारत का पहला smart managed electric vehicle charging station कहाँ शुरू किया गया है? तो ये कहाँ पर शुरू किया गया है? तो ये आपका नई दिल्ली में शुरुआत किया गया है, यानी ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल विश्व कप 2022 के संबंध में कौन सा कथन यहाँ पे सत्य है? तो सत्य की अगर हम बात करेंगे तो इसका आयोजन मिस्र के काहिरा में किया गया है, जो कि सही है। भारत में कुल 7 पदकों के साथ पदक तालिका में पहला स्थान प्राप्त किया गया है, ये भी सही है। भारतीय टीम ने 4 स्वर्ण, 2 रजत और 1 कांस्य पदक अपने नाम किया है। तो उपयुक्त जो आपका कथन है सभी सही है। हाल ही में 5वीं संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का यानी जो पर्यावरण सभा है ये कहाँ पर संपन्न हुआ है? तो संपन्न आपको देखने को मिलता है नैरोबी में, यानी ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में भारतीय सेना द्वारा 3 दिवसीय शीतकालीन उत्सव का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? तो ये आपका किया गया है जम्मू कश्मीर। कहाँ पे? जम्मू कश्मीर। सागर परिक्रमा कार्यक्रम का पहला चरण किस राज्य से शुरू किया गया है? तो ये आपका जो शुरुआत किया गया है ऑप्शन ए हो जाएगा गुजरात से। कहाँ से? गुजरात।
मार्च 2022 में दो दिवसीय स्टडी इन इंडिया 2022 में बैठक का आयोजन कहां पर किया गया है? तो आप सब लोग याद रखेंगे ये आपका ढाका, बांग्लादेश का ढाका, यानी ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आपका क्वेश्चन नंबर 44, आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया गया है? तो ये आपका जो किया गया है 44 का, ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी न्यूजीलैंड। सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस सेवा किस शहर में शुरू की, शुरू किया गया है? तो एम्बुलेंस सेवा की बात करेंगे तो ये आपको हो जाएगा ऑप्शन सी चेन्नई। अभ्यास स्लिनेक्स का नौवां संस्करण 7 मार्च 2022 को भारत और किस देश के बीच शुरू किया गया? स्लिनेक्स, तो भारत और अगर हम बात करेंगे तो श्रीलंका के बीच में शुरुआत किया गया है स्लिनेक्स, आप सब लोग याद रखेंगे। हाल ही में प्रकाशित प्रमुख पुस्तकें एवं उनके लेखक के संबंध में कौन सुमेलित है? तो कौन सुमेलित है? तो कैप्टन दीप दीपम चटर्जी की बात करेंगे द मिलियनर योगी हो जाएगा। और मिथिलेश तिवारी की बात करेंगे तो उड़ान एक मजदूर बच्चे की है। Srishti Jha the queen of Indian pop हो जाएगा, यानी उपयुक्त सभी सही है। हाल ही में 60 मिलियन से अधिक डीमैट खातों को पंजीकृत करने वाला विश्व का पहला डिपॉजिटरी कौन बन गया है? तो यह आपका बन गया है सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज लिमिटेड, जो कि भारत का है। ए उत्तर हो जाएगा। हाल ही में मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2022 का आयोजन जो है कहां पर किया गया है? तो ये आपका किया गया है बार्सिलोना स्पेन, यानी ऑप्शन डी। हाल ही में किसे Pandit Hariprasad Chaurasia life achievement award से सम्मानित किया गया है? तो आप सभी लोग याद रखेंगे उस्ताद अमजद अली खान हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इसका 50 क्वेश्चन मैंने समाप्त कर दिया है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आपको PDF DOWNLOAD करना है तो PDF का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही।